नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। आज कृषि पर्यवेक्षक यानी Agriculture supervisor का पेपर था। पेपर बहुत ही अच्छा है। हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे हिंदी के पंद्रह प्रश्न, उसके बाद जीके के करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हिंदी के पंद्रह प्रश्न रीट वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छे हैं, वो सॉल्व ज़रूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और किसी ने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न किस तरीके के हैं, कैसे हैं, टफ है या सिंपल है। तो पहला प्रश्न है, वाक्यांश के लिए एक शब्द के संदर्भ में असंगत विकल्प चुनना है। विजय प्राप्ति की तीव्र इच्छा चरिष्णु, कोई काम करने की इच्छा चिकित्सा, बार बार युद्ध करने की इच्छा युयुत्सा और रचना करने की इच्छा शिशिष्टा। तो यहाँ पर राइट आंसर रहेगा ए, विजय प्राप्त करने की तीव्र इच्छा को चरिष्णु नहीं कहते हैं, ये कहते हैं चलने वाले को। तो यहाँ पर ये असंगत हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा पहले का ए। नंबर दो, किस विकल्प का शब्द वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध है? सरोजनी, द्रष्टव्य, गृहिणी या रचयित्री। तो यहाँ पर पूछा गया है कि शब्द वार्तनिक दृष्टि से अशुद्ध है, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए, सरोजनी। यहाँ पर सरोजिनी होता, लेकिन यहाँ पर क्या है, सरोजनी है, तो राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, किस विकल्प के शब्द का संधि विच्छेद असंगत है? अन्यतर, अन्यधन, इतर, अभिप्सा, अभिइप्सा, स्नाविष्टि, स्नेहधन, आविष्टि, पित्राज्ञा, पितृधन आज्ञा। बी सी डी बिल्कुल करेक्ट है, तो राइट आंसर हो जाएगा ए, अन्य धन इतर। यहाँ पे उतर है, यहाँ पर आता इतर, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, जो बोलने में बहुत चतुर हो, उक्त वाक्यांश के लिए उचित एक शब्द चुनना है। जो बोलने में बहुत चतुर हो तो राइट आंसर हो जाएगा वाकपटु। नेक्स्ट है, किस विकल्प के सभी शब्द परस्पर पर्याय नहीं है? तो यहाँ पर परस्पर पर्याय नहीं है ये पूछा गया है, तो राइट आंसर यहाँ पे तीसरा हो जाएगा धनुष, कोदंड और उरग। ये बिल्कुल आपस में कह सकते हैं पर्याय नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, प्रत्यय से निर्मित शब्द के संदर्भ में असंगत विकल्प चुनना है। मेधावी कर्तृवाचक कृत प्रत्यय से निर्मित, मानवीय विशेषणवाचक कृत प्रत्यय से निर्मित, मुरेला विशेषणवाचक तद्धित प्रत्यय से निर्मित, ममेरा संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय से निर्मित। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, ये असंगत है, मेधावी कर्तृवाचक कृत प्रत्यय से निर्मित, तो राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, किस विकल्प के सभी शब्द मछली के पर्याय हैं? मछली के पर्याय यानी पर्यायवाची पूछे गए हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा सातवें का मछली के पर्यायवाची सी ऑप्शन में शल्की, कामध्वज और कटंकी, तो राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट है, किस विकल्प के समस्त पद का समास विग्रह असंगत है? तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन देखिए, देशभक्ति देश की भक्ति नहीं होता, देश के लिए भक्ति होता है, तो सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस विकल्प किस विकल्प का प्रशासनिक शब्द अपने अर्थ से सुमेलित नहीं है यानी मैच नहीं है, तो राइट आंसर होगा डी, इनसाइट तटस्थता, ये यहाँ पर मैच नहीं है। नेक्स्ट है, किस विकल्प के शब्द शब्द युग्म का अर्थ असंगत है? तो यहाँ पर हो जाएगा डी वाला, तवास्टी तवास्ट्री, ये यहाँ पर मैच नहीं है, तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर टेन का डी। नेक्स्ट है, विलोम शब्द की दृष्टि से कौन सा शब्द या कौन सा विकल्प अनुचित है? अनुचित पूछा गया है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सी, तेजस्वी और यशस्वी, ये यहाँ पर विलोम शब्द नहीं है, राइट है सी। नेक्स्ट है, असंगत सामासिक युग्म का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो डी है यथाविधि, ये तत्पुरुष समास का नहीं है, यथाविधि किसका हो जाएगा? अव्ययी भाव का, इसलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी। क्वेश्चन नंबर थर्टी, अर्थ की दृष्टि से कौन सी लोकोक्ति असंगत है? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा कोवा चले हंस की चाल, बिना सोचे समझे अनुसरण करना, ये सही है। जैसे सांपनाथ वैसे नागनाथ, दो व्यक्तियों में एक से अवगुण होना, ये भी सही है। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, दो अस, असमान व्यक्तियों की तुलना, ये भी सही है। यहाँ पर जो डी ऑप्शन वो सही हो जाएगा, टके की चटाई नौ टका विधाई, तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर तेरह का डी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से अशुद्ध वाक्य का चयन करना है। मैंने राधा को एक पुस्तक समर्पित की, कृपया दरवाज़ा बंद करने का कष्ट करें, यह काम कोई वकील से ही हो सकता है, प्रत्येक व्यक्ति को सात्विक जीवन जीना चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ए, मैंने राधा को एक पुस्तक समर्पित नहीं, या तो हम कह सकते हैं मैंने राधा को एक पुस्तक दी या मैंने राधा को एक पुस्तक प्रदान करी, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए। अंतिम प्रश्न है, निम्न में से शुद्ध शब्द का चयन करना है। तो यहाँ पर शुद्ध शब्द कौन सा है ये पूछा गया है, तो यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा रीत्यानुसार। तो ये थे पंद्रह प्रश्न, इन्हें कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपके कितने सही हो रहे हैं। धन्यवाद।